Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सेवन स्टैंडर्ड का science lesson number 18 sound production of sound इस लेसन के क्वेश्चन एंड आंसर। तो क्वेश्चन नंबर वन आपको दिया है fill in the blanks. First one दिया है sound is generated by the rhythmic dash of any object. तो आंसर क्या आएगा? Vibrations. The frequency of sound is measure in dash. तो किसमें फ्रीक्वेंसी को मेजर किया जाता है साउंड की फ्रीक्वेंसी को? तो हर्ट्ज, ये यूनिट यूज़ किया जाता है। If dash of sound is decrease its loudness also decreases. तो आंसर आएगा intensity. A medium is necessary for dash of sound. तो यहाँ पे क्या आएगा आंसर? जनरेशन। तो ये सारे आंसर आपको लिखने हैं फिल इन द ब्लैंक्स के। नेक्स्ट है question number two, match the following. यहाँ पे column A and column B आपको दिया है। तो फ्लूइड फर्स्ट वन दिया है, इसका आंसर आएगा C vibration in the air. Second है फ्रीक्वेंसी, इसका आंसर आएगा measure in hertz. Third one है साउंड लेवल, तो थर्ड का आंसर आएगा ई डेसिबल। साउंड लेवल किस में मेजर किया जाता है? डेसिबल, जो यूनिट होता है उसे डेसिबल कहा जाता है। अल्ट्रासोनिक साउंड फोर्थ वन का आंसर आएगा B frequency more than twenty thousand hertz. And infrasonic sound का आंसर आएगा A frequency less than twenty hertz. Next है question number three, give scientific reason, जिसमें फर्स्ट वन आपको दिया है in earlier times people use to listen for the arrival of a distant train by putting their ear to the rails. तो इसका आंसर आएगा it was a technique that work better in those days when train speed were slower than they are today and when there were more rail joints. क्योंकि आज के अगर ट्रेन की स्पीड हम देखेंगे और कुछ सालों पहले देखेंगे तो ट्रेन का स्पीड अभी ज़्यादा बढ़ चुका है। तो उस समय की जो ट्रेन होती थी उनका स्पीड काफ़ी कम होता था और जो रेल होते थे उनमें जॉइंट्स भी काफ़ी ज़्यादा होती थी। When people would put their ear to the rail, they could hear vibration caused by the wheels moving over the joints. तो जो जॉइंट्स होते थे उनके ऊपर जब रेल का जो ट्रेन के व्हील्स चलते थे तो उनके कारण वाइब्रेशन क्रिएट होता था जो कि रेल के ऊपर कान लगाने के बाद उन्हें सुनाई देते थे। Metal being a solid is an efficient medium for the sound to travel and so the sound can propagate further in the rail than would in air as speed of sound is faster in solids than in air. तो जो साउंड यहाँ पे क्रिएट होता था ट्रेन के व्हील्स और वो जो ट्रैक्स होते हैं या फिर जो रेल होते थे उनके कारण, तो यहाँ पे हमें पता है कि साउंड का जो साउंड जो ट्रांसफ़र होता है या फिर जो ट्रैवल करता है वो सॉलिड में ज़्यादा करता है। तो इसके कारण वो साउंड जो है लोगों को उसके थ्रू रेल के थ्रू सुनाई देता था क्योंकि वो सॉलिड होता है। तो इसके लिए उस ज़माने में या फिर हम कह सकते हैं जब ट्रेन स्लो थी तब लोग क्या करते थे, रेल के ऊपर कान लगा के देखते थे कि ट्रेन आने वाली है या फिर नहीं, वाइब्रेशन के कारण उन्हें सुनाई देता था। Second is the sounds generated by tabla and sitar are different. तो तबला एंड सितार दोनों का साउंड अगर हम देखेंगे तो क्या होता है, डिफरेंट ही आवाज़ आती है। क्यों आती है? तो in tabla where leather is fitted sound gets generated when the leather surface is thumbed by fingers और पाम। तो तबला में आपने देखा होगा ऊपर की तरफ क्या होता है, एक लेदर जो होता है वो फिट किया जाता है उस तबले के ऊपर, वो जो ऊपर का सरफेस होता है, और उसके ऊपर क्या किया जाता है, फिंगर्स से या फिर हमारा जो पाम जो हाथ होता है उसके थ्रू हम लोग क्या करते हैं, उसके ऊपर बजाते हैं। The waves thus created travel in two dimension. तो यहाँ पे क्या होता है, जो भी वेव्स क्रिएट होती है वो दो डायमेंशंस में क्रिएट होती है। Sitar is having string attach to pumping box called sound box. तो सितार में जो साउंड बॉक्स होता है वहाँ पे साउंड क्या होता है, क्रिएट होता है। Sound generated by tabla and sitar are different because they have different pitch and frequencies. तो जो म्यूजिक से रिलेटेड आपने सुना होगा कभी पिच एंड फ्रीक्वेंसीज होता है, तो उसके कारण क्या होता है यहाँ पे तबला एंड सितार डिफरेंट होते हैं। सितार में तार जो होती है उसकी फ्रीक्वेंसी अलग होगी, जब हम तार को क्या करेंगे हाथ से जब बजाते हैं तो तार की जो फ्रीक्वेंसी होगी वो अलग होगी, एंड तबला का जो लेदर सरफेस होता है उसके ऊपर अगर हम बजाते हैं तो उसका जो पिच एंड फ्रिक्वेंसी होती है वो डिफरेंट होती है। इसके कारण हर एक जो म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट होता है उसकी आवाज़ हमें क्या आती है, डिफरेंट आती है। थर्ड वन है if you were both on the moon your friend will not be able to hear you call. तो इसका आंसर आएगा yes, your friend will not be able to hear your call because sound needs a medium for transmission. Since it is a mechanical wave it can not travel through vacuum. Space में क्या होता है या फिर मून में अगर हम देखेंगे तो जैसे हमारे यहाँ पे जिस तरीके से क्या होती है एयर होती है, वहाँ पे उस तरीके से नहीं है। तो वहाँ पे क्या होता है वैक्यूम होता है, जिसके कारण जो साउंड होती है उसे ट्रांसमिट होने के लिए एक जगह से दूसरी जगह पे जाने के लिए, वेव्स को जाने के लिए जो मीडियम लगेगा वो मीडियम वहाँ पे अवेलेबल नहीं होता है। As there is a no air on the moon and sound is actually vibration in air, कि जब हम साउंड प्रोड्यूस करते हैं तो उसके वेव्स क्रिएट होती है जो कि एयर में वाइब्रेट होके फिर हमारे कानों तक आती है, उसके बाद हमें सुनाई देती है। So astronaut communicate to each other by signal और microphones in space even when they are closer. तो वो अगर पास में रहेंगे, जब एस्ट्रोनॉट जाते हैं तो वो किस तरीके से कम्युनिकेट करते हैं, उनके पास माइक्रोफोन्स होते हैं या फिर कुछ सिग्नल साइन सिंबल जैसे कि हम लोग यूज़ करते हैं उस तरीके से वो लोग यूज़ करते हैं जब वो काफ़ी करीब होते हैं एक दूसरे के, अदरवाइज़ वो लोग एक दूसरे से बात नहीं कर पाते हैं क्योंकि वहाँ पर क्या नहीं होता है, एयर ही नहीं होती है, जिसके कारण वहाँ पे जो हमारी साउंड होती है उसकी वाइब्रेशन वेव्स जो है हमारे कानों तक नहीं आ पाती है। तो ये रीज़न होता है। नेक्स्ट है fourth one, we can hear the movement of a mosquito wings but we can not hear the movement of our hands. तो इसके पीछे क्या रीज़न होता है, humans can not hear frequency less than twenty hertz. अगर ट्वेंटी हर्ट्ज से कम कोई आवाज़ होता है तो वो हम नहीं सुन पाते हैं। In the movement of hands oscillation does take place but is less than frequency that humans can hear. तो हमारे हाथ जब आगे पीछे होते हैं तो हमें दिखाई तो देते हैं लेकिन उसकी साउंड नहीं आती है क्योंकि उसकी जो साउंड होती है वो लेस देन ट्वेंटी हर्ट्ज होती है, इसके कारण। Mosquitoes wings flap in air, when they fly in air it produce buzzing sound in our ears. जैसे कि आपने देखा होगा कान के पास अगर कोई मॉस्किटो आता है तो हमें तुरंत आवाज़ आती है। The movement of mosquito wings produces sound greater than twenty hertz. तो उनकी जो फ्लैप करते हैं वो अपने पंखों को, तो उसकी जो आवाज़ होती है वो ट्वेंटी हर्ट्ज से ज़्यादा होती है, जिसके कारण वो आवाज़ हमें सुनाई देती है। And sound is the reception of such waves and their perception by the brain. और ट्वेंटी हर्ट्ज से अगर ज़्यादा वेव्स साउंड अगर होगा तभी हमें वो क्या होता है सुनाई देता है। तो ये रीज़न है यहाँ पे।
क्वेश्चन नंबर फोर है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, जिसमें फर्स्ट वन आपको दिया है how is sound produce. Sound किस तरीके से प्रोड्यूस होता है? Sound is generated due to the vibration of an object. किसी भी ऑब्जेक्ट के वाइब्रेशन के कारण ही साउंड प्रोड्यूस होता है, जैसे कि बेल है, स्ट्रिंग है और डायफ्राम है, और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं तो उनमें भी जब वाइब्रेशन होगा तभी हमें साउंड सुनाई देगा। Vibrations are imparted to the molecules in the air. These vibrations reach our ears through the air and sound is heard. तो जब ये वाइब्रेशंस होते हैं, उनकी वेव्स जब बनती है तो एयर में जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके थ्रू वो क्या होती है, वो वेव्स हमारे कानों तक आती है और जिसके कारण हमें सुनाई देता है। Vibrations of an object is necessary for generation of sound. तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट ज़रूरी होता है या फिर ऑब्जेक्ट का वाइब्रेट होना ज़रूरी होता है तभी साउंड प्रोड्यूस होता है। These vibrations in air are called travelling longitudinal waves which we can hear. तो जो वेव्स फॉर्म होती है लॉन्गिट्यूडनल वेव्स जिसे कहा जाता है, वो एयर के थ्रू हमारे कानों तक आती है, उसके बाद ही हमें वो सुनाई देता है। तो ये आंसर आएगा कि किस तरीके से साउंड प्रोड्यूस होता है। सेकेंड है what does the intensity of sound depend upon. तो साउंड की इंटेंसिटी किसके ऊपर डिपेंड होती है? तो आंसर आएगा the intensity of sound is proportional to the square of the amplitude of vibration. For example if the amplitude is double the intensity of sound becomes four time. तो इस तरीके से आएगा। Therefore the loudness of softness of sound is depend on the intensity of sound and sound level. Sound level कितना है, उसकी इंटेंसिटी कितनी होती है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो साउंड हमें लाउड लगेगा या फिर सॉफ्ट लगेगा। नेक्स्ट है third one, explain how the frequency of oscillation is related to the length of a pendulum and the amplitude of its oscillation. जैसे कि आपने पेंडुलम देखा होगा तो पेंडुलम, अ, जो होता है तो उसमें ये किस तरीके से डिपेंड करता है कि फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन लेंथ से डिपेंड होता है, लेंथ के ऊपर डिपेंड होगा या फिर जो एम्पलीट्यूड होता है ऑक्सीलेशन का उसके ऊपर डिपेंड होता है, तो वो हम देखेंगे। Relation between frequency and length of a pendulum. If the length of the pendulum increases the period of oscillation also also increases. अगर आपने पेंडुलम देखा उसकी अगर लेंथ जो छोटी होगी तो पीरियड जल्दी से कंप्लीट हो जाएगा एक ऑक्सीलेशन कंप्लीट करने के लिए। वही अगर आप लेंथ बढ़ा दोगे तो वो एक ऑक्सीलेशन कंप्लीट करने के लिए टाइम ज़्यादा लेगा। If the time increases frequency decreases. तो टाइम ज़्यादा लगेगा तो वहाँ पे फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। नेक्स्ट है relation between frequency and amplitude. अभी फ्रीक्वेंसी और एम्पलीट्यूड में क्या रिलेशन होता है, तो frequency of oscillation is independent of its amplitude of oscillation. तो ये रिलेशन होता है यहाँ पे आपके बुक में पेंडुलम का आपको डायग्राम भी मिलेगा तो वहाँ से समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट है fourth one, explain the two ways by which the pitch of the sound generated by a stretch string can be change. तो आंसर आएगा a string vibrates with a particular fundamental frequency, it is however possible to produce pitches with a different frequencies from the same string. तो एक ही स्ट्रिंग होती है उसके भी अलग-अलग तरीके से बजाने से या फिर उनके जो, अ, फ्रीक्वेंसी पिचेस जो होते हैं डिफरेंट फ्रीक्वेंसी से अगर हम बजाते हैं तो एक ही स्ट्रिंग से क्या होती है, हमें अलग आवाज़ आती है। The two properties of the string that Affect its frequency are length and diameter. तो उसकी लेंथ क्या है, डायमीटर क्या है, ये भी डिपेंड होता है। When the length of a string is change it will vibrate with a different frequency. Length change कर दोगे तो उसका जो फ्रीक्वेंसी है वो भी चेंज हो जाएगा। Shorter strings have higher frequency and therefore higher pitch. अगर शॉर्ट स्ट्रिंग है तो उनमें फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है, हायर होती है और पिच भी हाई होगा। When a musician pressed her finger on a string she short shortens its length. The more finger she add to the string the shorter she makes it, higher will be the pitch. तो यहाँ पे डायमीटर क्या दिया है कि thick string with a large diameter vibrate slower and have a lower frequency than the thin ones. तो ये जो सितार वगैरह बजाते हैं, गिटार बजाते हैं, तो उन लोगों को अच्छे से समझ में आएगा कि किस तरीके से वो लेंथ क्या होती है, शॉर्ट है या फिर उसकी ज़्यादा है तो उसमें फ्रीक्वेंसी कम ज़्यादा होगी, पिच हाई या लो लगेगा। इस तरीके से म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट का अरेंजमेंट होता है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे आंसर दिया हुआ है।